हमारा देश पिछले दस साल से एक ऐसी सरकार के हवाले हैं जिसने बेरुजगारी, मंगाई, आर्थिक संकत, असमानता और अत्याचार को बरावा देने में कोई खासर नहीं छोड़ी है इस मोदी सरकार ने जो जो किया है वह हमारे आपके सामने है मोदी जी खुद को महान मान कर देश और लोकतंत्र की मर्यादा का छिरारन कर रहें विपक्षी नेताओ को दराने धमकाने भाजपा में शामिल कराने के लिए तरह तरह की हटकंदे अपनाए जा रहें मेहन से कड़ी की गई लोकतंत्रिक संस्ताओं को राजनीटिक सक्ता का हत्यार से परबाद किया जा रहा है यही नहीं हमारे संविदान को बदलने का शर्यंत्र रचा रहा है पूरे तंत्र में भै बताया जा रहा है यह सब क्या है यह तो ताना शही है और हम सब इस ताना शही का जवाब देंगे यह देश सिर्फ चांद लोगों की जागीर नहीं है यह देश हम सब का है इसे हमारे पुरकों ने अपने खून से सीचा है मुझे पूरा यखीन है कि कांग्रिस के हमारे साथी नियाय के दीपक को अपने सीने की आग से जलाएंगे और हजार आंडियों में उससे संभाल कर आगे बढ़ेंगे आज आप सब के बीच आखर मुझे अपार गर्व हो रहा है साथियों कभी हमारे महान पुर्वजों ने अपने कथीन संगर्ष के बलबूते परदीन्ता के गोर हंदेरे में देश की स्वादीन्ता के सूर्य को खोजा और पाया था इतने वरसोबाद वहमान जोती कुछ मद्दिम पर गई है चार ओर अन्याय का अंदकार बढ़ा है हम सबी का संकल्प होना चाहिए कि हम इसके किलाफ लरेंगे न्याय की रोश्नी हो जाएंगे भायों और बहनों हमारा देश पिछले दस साल से एक ऐसी सरकार के हवाले हैं जिसने बेरुजगारी, मंगाई, आर्थिक संकत, असमानता और अत्यचार को बरावा देने में कोई खासर नहीं छोड़ी है इस मोदी सरकार ने जो जो किया है वह हमारे आपके सामने है इसलिए यह समय हताशा से बड़ा हुआ है लेकिन जान लीजिए कि हताशा के साथ ही उमीद का भी जनम होता है मुझे पूरा यखीन है कि कांग्रिस के हमारे साथ ही नियाए के दीपक को अपने सीने की आग से जलाएंगे और हजार आंडियों में उससे सम्हाल कर आगे बढ़ेंगे क्योंकि यह देश सिर्फ चांद लोगों की जागीर नहीं है यह देश हम सब का है इसे हमारे पुरकों ने अपने खून से सीचा है इसकी हवाव में हमारी मा बेहनों के पसीना का नमक है यह देश हमारे बच्चों का आंगन है इस देश के मासूम बच्चों से उनके इससे का नियाए छीना नहीं जा सकता भाई और बेहनों देश के उपर हो जाने की बात सपने में भी नहीं सोची जा सकती क्या कोई देश कोई देश से बरा कोई हो सकता है जो ऐसा सोचता है देश की जनता मेरी प्यारी बेहने नोजवान किसान मजदूर अदिवासी उसे साबक सिखा देते हैं दुर्बागिय दुर्बागिय से आज हमारे डेश में ऐसे नेता सत्ता में विरजमान हैं मोदी जी खुद को महान मान कर देश और लोकतंत्र की मर्यादा का छिरारन कर रहे हैं विपक्षी नेताओ को दराने धमकाने भाजबा में शामिल कराने के लिए तरह तरह की हटकंदे अपनाए जा रहे हैं तो भायों और बहनों आज हमारे डेश का लोकतंत्र खत्रे में हैं मेहनत मेहन से कड़ी की गई लोकतंत्रिक संस्ताओं को राजनीटिक सक्ता का हत्यार से परबाद किया जा रहा है यही नहीं हमारे संविदान को बदलने का शर्यंत्र रचा रहा है पूरे तंत्र में भै बताया जा रहा है यह सब क्या है यह तो ताना शही है और हम सब इस ताना शही का जवाब देंगे आज रोज की कमाई से खाने पीने का सामान तक जुता पाने मुश्किल है मेनतकंश कामगार के परिश्रम का मूल कम होता जा रहा है रसोई की महंगाई बार बार मेरी बेहनों की अगने परिक्षा ले रही है किसानों और मध्यमवर्गिय परिवारों के बच्चिप पच्चियां बेरुजगार है गरीब चितना जोर लगा ले उसके पास शक्ती सफलता और रोश्नी पहुच नहीं पा रही है साथियों आज देश महांजनता का आपकी जगरुपता का रास्ता देख रहा है इसलिए बर्धिया राश्या कांग्रेस ने अपने नियाए गोश्नपात्र को पाच इस सो में बठा है जिसका लोकारपन अभी अभी हुआ और जिसके बारे में प्रियांका ने विश्दार से आपको बठाया है तो भाई और बहनों मुझे पूरा विश्वास है कि कांग्रेस के बहादूर और मेनती साथी अपने पर्ज निबाते हुए इसके एक एक समकल्प को एक एक गरंटी को देश के कोने कोने तक पहुचाने में कोई कोर कासर नहीं चुरेंगे आप सबको यहां आने के लिए दिल से बहुत बहुत तन्यवाद